या देवी सर्वभूतेषु मा मातृरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ओम दुंग दुर्गाय नमः। वैसे तो नवरात्रि का एक एक दिन बहुत महत्वपूर्ण होता है, प्रत्येक दिन एक खास महत्व रखता है, लेकिन नवरात्रि में जो कुछ खास तिथियां हैं उनमें है प्रतिपदा तिथि और सप्तमी तिथि, Ashtami तिथि और इसके साथ ही नवमी तिथि। प्रतिपदा तिथि के दिन हम माँ का आवाहन करते हैं, उनकी पूजा आराधना प्रारंभ करते हैं और फिर इसके बाद पूरी नवरात्रि में माँ दुर्गा की विधि विधान से पूजा की जाती है। समर्पण के साथ, पूरी श्रद्धा भक्ति के साथ हम माँ की आराधना पूरी नवरात्रि में करते हैं। इसके बाद Ashtami और नवमी तिथि ये बहुत महत्वपूर्ण इसलिए होती है क्योंकि ये दिन जो होते हैं विसर्जन के दिन होते हैं। मतलब कई घरों में Ashtami के दिन कन्या पूजन किया जाता है, कई घरों में नवमी के दिन कन्या पूजन हवन इत्यादि किया जाता है। तो Ashtami और नवमी समापन की तिथियां होती हैं। और अब हम चैत्र नवरात्रि में समापन की तरफ आ चुके हैं। चैत्र नवरात्रि की Ashtami तिथि 16 अप्रैल को है और नवमी तिथि है 17 अप्रैल को। तो आज की वीडियो में आप जानेंगे कि कन्या पूजन हवन कब करना चाहिए और जो भक्त नवरात्रि में पूरे 9 दिन का व्रत धारण करते हैं तो नवरात्रि व्रत का पारण कब करना चाहिए, कलश विसर्जन करने का शुभ मुहूर्त क्या होगा, पारण का शुभ मुहूर्त क्या होगा और कन्या पूजन और हवन के लिए सबसे शुभ मुहूर्त क्या होगा। संपूर्ण जानकारी Ashtami, नवमी, कन्या पूजन हवन से संबंधित आपको आज की वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देख लीजिए। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिए क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। यही एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक तो ज़रूर ही किया कीजिए। तो सबसे पहले जानते हैं कि Ashtami और नवमी तिथि के प्रारंभ और समापन का समय क्या है। तो देखिए, चैत्र मास की शुक्ल पक्ष की Ashtami तिथि प्रारंभ हो रही है 15 अप्रैल को दोपहर में बारह बजकर ग्यारह मिनट पर और समाप्त होगी 16 अप्रैल 2024 को दोपहर में एक बजकर तेईस मिनट पर। तो 16 अप्रैल 2024 मंगलवार के दिन चैत्र मास की शुक्ल पक्ष की Ashtami तिथि है, जिसे महाअष्टमी कहा जाता है। इस दिन माँ दुर्गा के आठवें स्वरूप माँ महागौरी की पूजा की जाती है। अच्छा, आप में से कोई भी भक्त जो कि मासिक Ashtami का व्रत धारण करना चाहते हैं, मासिक Durga Ashtami का व्रत प्रारंभ करना चाहते हैं, तो इसी Ashtami से प्रारंभ कर सकते हैं। मतलब 16 अप्रैल से Durga Ashtami का व्रत आप शुरू कर सकते हैं। फिर हर महीने की शुक्ल पक्ष की Ashtami तिथि के दिन व्रत धारण कीजिए और माँ दुर्गा की विधि विधान से पूजा कीजिए। अब बात करें नवमी तिथि के बारे में तो देखिए, नवमी तिथि का प्रारंभ हो रहा है 16 अप्रैल को दोपहर में एक बजकर तेईस मिनट पर और नवमी तिथि का समापन होगा 17 अप्रैल को दोपहर में तीन बजकर चौदह मिनट पर। ऐसे में नवरात्रि की महानवमी, जिसे Ram Navami कहा जाता है, 17 अप्रैल 2024 बुधवार के दिन मनाई जाएगी।
इस दिन माँ दुर्गा के नौवें स्वरूप माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है और भगवान श्री राम का जन्मोत्सव मनाया जाता है। भगवान श्री राम की विधि विधान से पूजा की जाती है। और अब बात करते हैं कि कन्या पूजन कब करना चाहिए। तो देखिए, कन्या पूजन तो नवरात्रि में आप चाहें तो प्रतिदिन कर सकते हैं। मतलब शास्त्रों में कहा गया है कि नवरात्रि में हर रोज़ कन्या का पूजन होना चाहिए, हर रोज़ कन्या को भोजन कराना चाहिए। अब क्या है कि हम लोग इतना कर नहीं पाते हैं, इसलिए नवरात्रि में Ashtami और नवमी के दिन विशेष रूप से कन्या पूजन हम करते हैं। तो कन्या पूजन हवन जिस दिन भी आपके परिवार में किया जाता है उसके अनुसार आप कर सकते हैं, चाहे तो Ashtami के दिन या फिर नवमी के दिन। ये दोनों ही दिन श्रेष्ठ होते हैं। आप अपनी सुविधा के अनुसार, अपने परिवार की परंपरा के अनुसार कर सकते हैं। Ashtami या नवमी किसी भी दिन कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, अगर आप नॉर्मली पूजा कर रहे हैं, जैसे कि आपने सिर्फ सुबह शाम की पूजा ले रखी है, कोई विशेष नियम नहीं ले रखा है, कुछ विशेष मंत्र जप नहीं कर रहे हैं आप संख्या निर्धारित करके, तो ऐसे में अगर आप Ashtami तिथि के दिन भी हवन करते हैं, नवमी के दिन नहीं भी करते हैं हवन, तो भी चलेगा। लेकिन अगर आप संख्या निर्धारित करके मंत्रों का जप कर रहे हैं, जैसे कि बहुत से भक्त हैं जो कि नवरात्रि में सवा लाख मंत्र का जप करते हैं, कई भक्त हैं जो कि इक्यावन हजार या फिर इक्कीस हजार, इकतीस हजार इस प्रकार से मंत्रों का जप करते हैं, या फिर किसी मनोकामना से मंत्र जप कर रहे हैं, पूजा कर रहे हैं, तो ऐसे में नवरात्रि की नौवीं तिथि के दिन आपके लिए हवन करना अत्यंत आवश्यक है। नौवीं तिथि के दिन आप सभी जानते हैं माँ सिद्धिदात्री की पूजा का दिन होता है और जो भी हम नवरात्रि में पूजा पाठ करते हैं, मंत्रों का जप करते हैं, जिस भी कामना से करते हैं, उन सभी कामनाओं की सिद्धि, उन मंत्रों की सिद्धि, हमारी पूजा का संपूर्ण फल माँ सिद्धिदात्री की पूजा से ही प्राप्त होता है। तो चाहे आप Ashtami के दिन कन्या पूजन करते हैं, कर सकते हैं, हवन करना चाहते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन फिर भी आपको नौवीं तिथि के दिन हवन करना चाहिए और विधि विधान से माँ सिद्धिदात्री की पूजा करनी चाहिए। ठीक है, मतलब अगर आपने कन्या पूजन Ashtami के दिन कर लिया है तो ज़रूरी नहीं है नवमी के दिन आप कन्या पूजन करें, लेकिन हवन ज़रूर कीजिए नवमी तिथि के दिन। अपनी पूजा का समापन हम सिद्धिदात्री माता की पूजा के बाद ही करेंगे। ठीक है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। मतलब मंत्र जप आपको पूरे नौ दिन का करना है। ठीक है, माँ सिद्धिदात्री की पूजा से ही आपके मंत्रों की सिद्धि मिलने वाली है, मंत्रों का फल मिलने वाला है। तो इस बात का सबको ध्यान रखना है। जो भी माँ की पूजा आराधना आप लोग कर रहे हैं, अगर आपके यहाँ Ashtami के दिन भी पूजा पूरी हो जा रही है परिवार की परंपरा के अनुसार, तो भी आप चौकी नहीं हटाएंगे, जहाँ पर माता विराजित है वही रहेंगी। अखंड दीपक आपका उसी प्रकार से जलेगा पूरी नवरात्रि अर्थात नौमी तिथि समाप्त होने तक। और नौमी तिथि के दिन भी विधि विधान से उसी प्रकार से माता की पूजा आराधना की जाएगी। दशमी में आप कलश विसर्जन करेंगे। ठीक है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर आप ये गलती करते हैं तो आपको आपकी पूजा का, नवरात्रि की पूजा का संपूर्ण फल नहीं मिलता, कहीं ना कहीं आपकी पूजा खंडित मानी जाती है। और अब बात करते हैं कि व्रत का पारण हम कब करें।
तो देखिए, नवरात्रि व्रत दो प्रकार से किया जाता है। कई भक्त हैं जो कि पूरी नवरात्रि का व्रत धारण करते हैं, कई भक्त हैं जो कि पहले दिन और अंतिम दिन का व्रत धारण करते हैं। जैसे कि जिनके यहाँ Ashtami मनाई जाती है वो सप्तमी को व्रत करके और Ashtami के दिन हवन कन्या पूजन करके और व्रत का पारण कर लेते हैं। कई भक्त हैं जिनके यहाँ नवमी मनाई जाती है, तो ऐसे में प्रतिपदा और Ashtami का व्रत करते हैं, फिर नवमी के दिन कन्या पूजन के बाद हवन करने के बाद व्रत का पारण कर लेते हैं। तो ये बिल्कुल ठीक है, आपने पहले और अंतिम दिन का व्रत किया है तो आप इस प्रकार से कर सकते हैं। लेकिन जो भक्त पूरी नवरात्रि के व्रत का संकल्प लेते हैं कि पूरी नवरात्रि हम व्रत धारण करेंगे माँ की प्रसन्नता के लिए, उनको नौवीं तिथि तक व्रत धारण करके दसवीं में अपने व्रत का पारण करना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार यही नियम होता है। तो नवरात्रि में नौवीं तक आप व्रत धारण करेंगे और दसवीं तिथि में अपने व्रत का पारण करेंगे, अगर आप पूरी नवरात्रि के व्रत का संकल्प लेकर और नवरात्रि कर रहे हैं तो ठीक है। और इसी प्रकार से जैसे माता की चौकी जो हटानी है वो भी आप दशमी तिथि में ही हटाएंगे, नौवीं तिथि में चौकी नहीं हटाई जाएगी। तो अब जानते हैं कि अगर आप नवरात्रि में पूरे नौ दिनों का व्रत धारण कर रहे हैं तो पारण करने का शुभ मुहूर्त क्या है, मतलब कौन सा वो समय है जिस समय में आपको अपना व्रत खोल लेना है। तो देखिए, कन्या पूजन जैसा कि आपके यहाँ अपने परिवार में होता है उस प्रकार से कर लीजिए। उसके बाद सत्रह अप्रैल को नौवीं तिथि है। सुबह जिस प्रकार से आप नवरात्रि की पूजा करते हैं प्रतिदिन, उसी प्रकार से माँ सिद्धिदात्री की पूजा करेंगे। और माँ सिद्धिदात्री की पूजा की वीडियो आपको मिल जाएगी, आप लोग उसे देखकर सभी चीज़ें उसी प्रकार से कर सकते हैं जिस प्रकार से पूरी नवरात्रि में आपने किया है। पूजा करने के बाद जो भी हवन या फिर कन्या पूजन आप करना चाहते हैं कर लीजिए। नवरात्रि में जो आपने व्रत, पूजा पाठ, मंत्र जप इत्यादि किया है, सब कुछ माँ सिद्धिदात्री को अर्पित कर दीजिए, क्षमा प्रार्थना कर लीजिए। इसके बाद दोपहर में भगवान श्री राम की पूजा करेंगे, रामनवमी मनाई जाएगी। इसके बाद कलश विसर्जन कर दीजिए, मतलब कलश को थोड़ा सा हिला दीजिए अक्षत और पुष्प लेकर। संपूर्ण विधि मैं आपसे आगे वीडियो में शेयर करूंगी, अगली वीडियो में, तो आप उसे देख लीजिएगा। मतलब चौकी नहीं हटाना है, सिर्फ आपको कलश विसर्जन का नियम कर लेना है। मतलब हल्का सा कलश हिला देंगे तो इससे कलश का विसर्जन हो जाएगा और इसके बाद ही आप अपना व्रत खोल सकते हैं नवरात्रि का। तो सत्रह अप्रैल को दोपहर में तीन बजकर चौदह मिनट के बाद नवरात्रि के व्रत का पारण आप कर सकते हैं, क्योंकि दशमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी दोपहर में तीन बजकर चौदह मिनट पर, ठीक है। तो दशमी तिथि में आप अपने व्रत का पारण कर सकते हैं। और फिर माता की चौकी हम हटाएंगे बृहस्पतिवार के दिन अठारह अप्रैल दो हज़ार चौबीस को, और सत्रह अप्रैल को उसी प्रकार से पूजा की जाएगी जिस प्रकार से नवरात्रि में आपने किया है। मतलब शाम के समय दिया बाती उसी प्रकार से आप करेंगे, माता की पूजा करेंगे, मंत्रों का जप करेंगे। मतलब चौकी पर दिया जलना चाहिए उस समय भी, सत्रह अप्रैल को भी, ये आपको ध्यान रखना है। अठारह अप्रैल को सुबह उठकर नहा धोकर और फिर से हम माँ की पूजा करके और चौकी हटा देंगे, ठीक है। तो नियम इसी प्रकार से आपको करना है, क्योंकि माता की विदाई में बहुत ज़्यादा अफरा तफरी नहीं करनी चाहिए।
बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से माँ की पूजा आराधना सत्रह अप्रैल को भी कीजिए। नवरात्रि व्रत का पारण आप दोपहर में तीन बजकर चौदह मिनट के बाद कर सकते हैं। अच्छा, जैसे कई भक्तों का ऐसा भी नियम होता है कि वो सूर्योदयकालीन दशमी तिथि में नवरात्रि व्रत का पारण करते हैं, तो ऐसे भक्त 18 अप्रैल 2024 बृहस्पतिवार के दिन अपने व्रत का पारण कर सकते हैं। मतलब देखिए, कई स्थानों पर नियम थोड़े अलग होते हैं, मतलब कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत अलग होता है, तो आप अपने परिवार की परंपरा का, रीति रिवाज का भी ध्यान रख सकते हैं। तो एक बार फिर से आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। 16 अप्रैल को Ashtami है, 17 अप्रैल को नवमी है। जिस दिन भी आप चाहें कन्या पूजन कर सकते हैं, जिस दिन भी आप चाहें हवन कर सकते हैं, और हवन करने के बाद ही कन्या पूजन किया जाता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। मतलब पूजा कर लीजिए माँ की, उसके बाद हवन कर लीजिए, अपने व्रत को समर्पित कर दीजिए माँ को, उसके बाद कन्या पूजन करते हैं। ठीक है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। नौ दिनों का व्रत कर रहे हैं तो पारण आपको नौवीं तिथि की समाप्ति के बाद दशमी तिथि में करना है। और अगर आप सिर्फ पहले और अंतिम दिन का व्रत धारण कर रहे हैं तो जिस भी प्रकार से आपके परिवार में होता है पारण Ashtami या नवमी को, आप बिल्कुल अपने परिवार के अनुसार कर सकते हैं। और हाँ, अगर आप व्रत कर रहे हैं तो अपने पारण करने से पहले कलश विसर्जन का नियम कर लीजिए। लेकिन माता की चौकी और चौकी पर रखी हुई जो भी सामग्री है वो 18 अप्रैल को ही हटाई जाएगी, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और आने वाली वीडियो में आप जानेंगे कि चौकी पर रखी हुई सामग्री का किस प्रकार से हमें प्रयोग करना है, कौन सी वस्तु का दान करना है, कौन सी वस्तु स्वयं प्रयोग करेंगे। इन सभी बातों के लिए आने वाली वीडियो ज़रूर देखिए। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राधे।